दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको दिखाने वाले हैं कि ऑनलाइन गेमिंग एप्लीकेशन में किस तरह से फ्रॉड होता है। दोस्तों यहाँ पे मैं आपको सिर्फ बताऊंगा नहीं बल्कि प्रैक्टिकल करके भी दिखाऊंगा कि किस तरह से आपके साथ फ्रॉड होता है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो ऑनलाइन गेम खेलते हैं ये सोचकर कि वो यहाँ से हज़ारों लाखों रुपए कमा लेंगे और इस चक्कर में वो अपना पैसा ऐड कर देते हैं किसी भी एप्लीकेशन में आंख बंद करके। तो दोस्तों इस वीडियो को देखने के बाद आप डिसाइड कर पाएंगे कि आपको किसी भी एप्लीकेशन में अपना पैसा ऐड करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, इसलिए इस वीडियो को पूरा देखिएगा। अगर वीडियो पसंद आ जाए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, साथ ही पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो चलिए प्रैक्टिकल करके देखते हैं कि किस तरह से हमारे साथ आपके साथ ऑनलाइन कंपनियां फ्रॉड करती है। तो हेलो गाइस, मैं मुख्तार अंसारी आपका स्वागत करता हूं आपका अपना ही YouTube channel MA technical Gyan में। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे कुछ पैसे हैं जिसको मैंने तीन भाग में रख दिया है और इसी के थ्रू मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा कि ऑनलाइन गेमिंग एप्लीकेशन किस तरह से फ्रॉड करती है। दोस्तों यहाँ पे सपोज कीजिए कि ये कंपनी का मालिक है जो यहाँ पे बैठा है गेम खिलवाने के लिए और ये दो बंदा आया है गेम खेलने के लिए। वो कोई सा भी गेम हो सकता है, रम्मी, पोकर, तीन पत्ती, लूडो, कैरम, कुछ भी हो सकता है। तो यहाँ पे ये दोनों बंदा खेलने आया है और ये खिलवाने वाला कंपनी का मालिक है। तो ये दोनों क्या करता है, यहाँ पे चार चार रुपये का बीट लगाता है इस तरह से, चार रुपये इधर से, चार रुपये इधर से, तो दोनों बीट लगाता है, आठ रुपये का बीट हो जाता है। सपोज कीजिए कि एक बंदा इसको जीत जाता है, ये बंदा इसको जीत लिया। अब यहाँ पे क्या करेगा कंपनी, इसका कमीशन खा जाएगा चार रुपया, तो चार रुपया कमीशन चला गया कंपनी के पास। अब यहाँ से फिर से चार चार रुपये का गेम लगाता है इस तरह से और बाद में ये बंदा जीत जाता है। इस बंदे से भी चार रुपया कमीशन कंपनी के पास चला जाता है। तो आप देखिएगा किस तरह से यहाँ पे लोग भिखारी बन जाते हैं और कंपनी जो है माला माल हो जाती है। तो अब यहाँ से फिर से यहाँ पे चार चार रुपया दोनों जन लगाते हैं और यहाँ पे एक बंदा फिर से वापस जीत जाता है, इसमें से भी कमीशन चला जाता है कंपनी के पास। फिर से यहाँ पे लालच लोगों का बढ़ता है और आठ आठ रुपये का गेम यहाँ पे लगा देता है इस तरह से, और एक बंदा जीत जाता है और कमीशन कंपनी के पास चला जाता है। देखिए यहाँ पे कंपनी जो पैसा कम लेके आई थी उसके पास पैसा बढ़ते जा रहा है और इन दोनों का पैसा जो है वो घटते जा रहा है। उसके बाद यहाँ पे फिर से वापस ये दोनों लगाते हैं आठ आठ रुपये का गेम और उसके बाद क्या होता है, एक बंदा जीत जाता है और ये कमीशन कंपनी को चला जाता है। अब इसके पास तो कुछ पैसे बढ़ गए और इसके पास जो है पैसे ख़त्म हो गए। ये प-, ये बंदा जो है कि टेबल छोड़ के चला गया क्योंकि इसके पास पैसा अब नहीं है खेलने लायक, ये चला गया। अब यहाँ पे ये क्या करेगा, किसी दूसरे टेबल पे जाके बैठ जाएगा इस तरह से, दूसरे टेबल पे बैठ जाएगा। यहाँ पे गेम शुरू होगा उसी तरह से, यहाँ भी ये दोनों गेम इस तरह से लगाएंगे वापस में आपस में। उसके बाद एक बंदा ये गेम जीत जाता है और ये पैसा जो है कमीशन कंपनी के पास चला जाता है। उसके बाद फिर से यहाँ पे लोग गेम लगाएंगे, ये जीत जाता है, कमीशन कंपनी के पास चला जाता है।
फिर से वापस गेम लग में पैसा डालेंगे और यहाँ पे इस तरह से फिर से ये बंदा जीत जाता है और कमीशन कंपनी के पास। अब यहाँ पे बचा इसके पास छः रुपया और इसके पास थोड़ा ज़्यादा है। ये दोनों छः छः रुपये के गेम फिर से लगा देते हैं वापस। अब यहाँ पे क्या होता है, ये वापस से जीत जाता है और ये कमीशन कंपनी को चला जाता है। बाकी ये बंदा यहाँ पे हार चुका। तो ये पहले जीता था, बाद में ये वापस हार गया, यानी एक दिन जीता दूसरे दिन हार गया। ये बंदा किसी दूसरे टेबल पे जाएगा, उसके साथ भी वही मामला होने वाला है, या तो जीतेगा या हारेगा। मतलब यहाँ पे आप रेगुलर जीत नहीं सकते। किसी भी ऑनलाइन कंपनी में आप पैसा लगा के अगर गेम खेलेंगे तो वहाँ पे आपके साथ यही होने वाला है। तो दोस्तों एक तो ये तरीका होता है कि एक बार आप जीतोगे, एक बार आप हारोगे, फिर जीतोगे, फिर हारोगे, इस तरह से आपका टोटल पैसा कमीशन में ही कंपनी के पास चला जाएगा, आपके पास कुछ नहीं बचेगा। दूसरा जो इन लोगों का लूटने का तरीका होता है वो ये होता है कि आपके साथ जो खिलाड़ी खेल रहा होता है उनमें से ट्वेंटी परसेंट ऐसे खिलाड़ी होते हैं जो डमी प्लेयर होता है, जो कंप्यूटर से बनाया जाता है। अगर आपके साथ में डमी प्लेयर कनेक्ट हो गया तो आप हंड्रेड परसेंट हारोगे ही हारोगे, वहाँ पे जीतने का कोई चांस नहीं है। और तीसरा जो तरीका है इन लोगों का वो ये होता है कि जब आप खेल रहे होते हो, बीच में आपका इंटरनेट कनेक्शन एकदम से स्लो हो जाता है और उसके बाद दोनों खिलाड़ी का जो पैसा है वो कंपनी के पास चला जाता है और ऐसे में भी आप हार जाते हो। तो दोस्तों ये वीडियो बनाने का मेरा एक ही मकसद है कि आप कभी भी ऑनलाइन गेम खेलिए तो आपको जो बोनस मिलता है उसी से खेलिए, पैसा कभी भी ऐड मत कीजिए, क्योंकि अगर आप पैसा ऐड करेंगे तो आपका पैसा बर्बाद हो जाएगा, आप इसमें कभी भी जीत नहीं पाओगे। तो इस बात को आप एकदम से ध्यान में रखिएगा। तो आज के लिए इतना ही। ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके बताइएगा, साथ ही वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा।